आज हम बात करते हैं अलबर्ट आइंस्टीन के बारे में एक सामको अलबर्ट आइंस्टीन सडक किनारे पर टहल रही थे अपनी यूज्वल वाक के दौरान तब ये एक बच्चा उनके पास आया जो जूते साफ करने वाला था उन्होंने उस बच्चे आइंस्टीन से कहा कि अपने बूट पॉलिस करा लीजिए आइंस्टीन ने जूतों की तरफ ध्यान दिया और बच्चे से बोले जूते तो मेरे चमक रहे हैं मैं बूट पॉलिस तो नहीं करा पाऊंगा फॉरी बच्चे ने जूत की सर प्लीस करा ली तो आइंस्टीन ने बच्चे का मन रखने के लिए कहा कि चलो जूते तो मैं पॉलिस नहीं करा सकता लेकिन अगर तुम अपना मूद होगे तो मैं तुम 25 डॉलर दूंगा सालाक बच्चा तेजी से वहां से भागा और हैंड पॉम पर जाके अपना मूद होगा आइंस्टीन ने भी अपना बच्चे निभाया और 25 डॉलर उस बच्चे के हाथ से रखते होगे उन्होंने पूछा बिटा तुम इनका क्या करोगे रारती बच्चा बुला कि अगर आप अपने बालों की कटिंग करवाने के लिए जाएंगे और अपने सिर्पर से ये क्रिसमस ट्री हटवा लेंगे तो सारे पैसे में तुम्हें वापिस दे दूँगा थेंक्यू थेंक्यू वरी मच्च